अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मेरे चैनल में आप सबको खुशामदीद और दुआ है कि सब बिल्कुल खैरियत से हों। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बच्चे रेडी स्टडी होके बैठे हुए हैं। तो असल में ना ये जा रहे हैं अरीबा के साथ। अरीबा का ना फ्रेंड्स के साथ गेट टुगेदर था तो उसने जाना था, तो फिर हनान और मुर्तज़ा भी उसके साथ ही जा रहे हैं क्योंकि अकेली तो वो जा नहीं सकती थी। मैंने इनको ना राइड करवा दी है, तो बस उसी का ना यहाँ पे खड़े होके ये लोग वेट कर रहे हैं।
कंफर्ट गाड़ी मद्देनजर कराई थी और तो नहीं
कंफर्ट गाड़ी करवाई है मैंने, कोई है कुछ नहीं
हाँ एसी होता है उसमें, एसी
है,
एसी होता है बस, एसी एसी वाली गाड़ी।
होता है।
ऐसी तो अभी ज़रूरत भी नहीं है।
सर्दियों में एसी क्या करना है हमें?
वो दूसरा कोई मान ही नहीं ना रहा था। कह रहे
कंफर्ट के अलावा कोई मान ही नहीं रहा था। उन्होंने इतनी छः महीने साल क्रॉक्स मिली थी।
वो तो नहीं खड़ा हुआ
वो और तो आनी है
वो तो वैगन आ रहा है,
वैगन are भी नहीं है, ये पता ही नहीं कौन सी है।
वही वैगन आ रहा है, ऑटोमेटिक वैगन आ रहा है, वो ऑल्टो भी आ रही
वही वैगन are नहीं है, आ गई ऑटो
अरीबा जो
आ गया भाई,
भाई। टू ट्वेंटी फाइव ये है,
वो नहीं होनी, कोई और होनी है।
आजा,
आ रहा है, आ गया, आ रहा है।
वही है वही है, ये है आ गया आ गई हूँ।
आप बाहर आओ,
सिक्स फोर्टी सिक्स नहीं है, यही है, ए ई वी सिक्स फोर्टी six.
यही थे नंबर। अस्सलाम वालेकुम, आपके साथ हुई? हाँ जी हाँ जी ठीक है।
चलो वीडियो क्यों बना रहे हैं आप?
हैं मेरा ब्लॉग चैनल है।
वीडियो क्यों बना रहे हैं?
ठीक है चलो जी,
चैनल का नाम फिर आपने बताना है।
वो आप पूछ लीजिएगा मेरे बेटे से। और राइड आ गई थी थोड़ी देर वेट करने के बाद ही। तो मैं ना यहाँ पे खड़े होकर ना वीडियो बना रही थी ना, तो वो एकदम से हैरान ही रह गया। उसने कहा शायद मेरी कोई छानबीन कर रही है, तो मुझसे पूछने लगे कि आप ना वीडियो क्यों बना रही हैं। तो फिर मैंने उन्हें बताया कि मेरा व्लॉगिंग का चैनल है। और फिर बच्चे बैठ के तो अब चले गए हैं। तो अब जी मैं घर में हूँ जी अकेली, और आज की इफ्तारी मैंने अपने लिए ही बनानी है। तो सबसे पहले मैं आई हूँ किचन में, और ना मैंने ना सुबह उठते साथ ना ये इमली की चटनी बनाई थी। तो कल रात को ना मैंने इमली भिगो के रख दी थी, मैंने कहा सुबह मैं ही बनाऊंगी। और अभी मैंने ना फ़ौरन से ये बना ली है क्योंकि इमली आलू बुखारे की चटनी ना बिल्कुल ख़त्म थी। और ये चटनी ना हम लोगों को इतनी पसंद है ना कि सभी इसे शौक़ से खाते हैं। तो दही भल्ले मैंने दो तीन दिन पहले बनाए थे ना, तो उसके ऊपर डाल डाल के हम लोग खाते रहे हैं। तो आज मैंने सोचा हुआ था कि मैं चना चाट बना लूँगी, तो उसके लिए फिर चटनी कम थी, इसलिए मैंने पहले चटनी बना के तो रख ली है। चलिए अब ना मैं चने बॉयल किए हुए निकाल के ले आई हूँ। तो ये मैंने रमज़ान प्रेपरेशन के दौरान ही बॉयल किए थे।
और इसको ना मैंने फ्रीज़ कर दिया था, तो अब निकाल के मैं लेके आई हूँ। मैंने कहा इसको एक बॉयल दिलवा लेते हैं तो चने थोड़े से ना नरम हो जाएंगे। फ्रीज़र से निकालने के बाद एक दो बॉयल दिलवा लेना तो अकड़े हुए चने ना थोड़े से नरम हो जाते हैं, तो फिर बिल्कुल फ्रेश हो जाते हैं। और ना मैंने चने डाले थोड़े से थे पैकेट में, क्योंकि उस पैकेट में से ना हमने पहले भी निकाल के तो चावल बनाए थे एक दिन, तो अभी दूसरा पैकेट मैं निकाल के लेके आई हूँ। वैसे तो जितने चने थे ना वो मुझे तो इनफ थे, लेकिन बच्चों को भी चना चाट बड़ी पसंद है, तो मैंने कहा वापस आएंगे ना तो फिर इनको लेट नाइट भूख लगेगी, तो उस वक्त फिर ये कहेंगे कि हमारे लिए नहीं रखी आपने। तो मैंने कहा चलो फिर मैं ना इनके लिए भी साथ ही बना लेती हूँ, तो इसलिए मैंने दूसरे पैकेट में से भी चने उसमें डाल दिए हैं। और अभी ना एकदम से मुझे ख्याल आया कि मैं खाना भी बनने के लिए रख देती हूँ, तो इफ्तारी मैं खाने के साथ ही कर लूँगी। मैं यही सोच रही थी, मैंने कहा मैं अकेली तो हूँ, अब क्या अपने लिए मैं चीज़ें फ्राई करती रहूँगी, तो खाना बना लेती हूँ उसी के साथ ही फिर इफ्तारी कर लूँगी मैं। तो इसीलिए ना मैं निकाल के लेके आई हूँ ये जो मैंने ग्रेवी के क्यूब्स बना के रखे थे ना, तो साथ में मेरे पास कोफ्ते भी बने हुए पड़े हुए थे। तो देखिए रमज़ान प्रेपरेशन अगर हम थोड़ी बहुत करते हैं तो कितना फ़ायदा है ना। तो आज मैं घर में जैसे अकेली थी तो मैं आलस कर जाती, मैं कहती चलो रहने दो क्या खाना बनाना है, तो हल्का फुल्का कुछ खा के तो गुजारा चला लेते हैं। तो इस तरह से ये बना बनाया सब कुछ फ्रीज़र में से निकल आया है, तो अब मुझे आसानी रहेगी। तो मैंने ऑयल में थोड़े से खड़े मसाले डाल के तो वो ग्रेवी वाली क्यूब्स डाल दी हैं, और साथ में ना अब मैं मिर्च मसाले जो भी थे बेसिक वाले तो वो डाल रही हूँ, और इसके बाद मैं इसमें कोफ्ते डाल दूँगी तो खाना अपनी जगह पे पकता रहेगा। और ये देखिए झटपट दस मिनट में तैयार हो जाएगा ना, कभी कोफ्ते इतनी जल्दी बने हैं कि दस मिनट में तैयार हो जाए। तो पहले से थोड़ी सी प्रेपरेशन करके रखी हो ना तो खुद अपने लिए ही आसानी रहती है। इसलिए बस मैं रमज़ान से पहले ना हल्की फुल्की ही प्रेपरेशन करती हूँ, जो कि बहुत ज़रूरी होती है बेसिक वाली। वरना जो स्नैक्स वगैरह हैं तो इस दफ़ा मैंने वो नहीं थे बनाए। मैंने कहा वो साथ साथ ही ना फ्रेश फ्रेश भी अच्छे लगते हैं। कुछ बना के रख लिए थे, कुछ नहीं थे बनाए, सोचा था कि साथ साथ ही रमज़ान में बना लूँगी। तो चलिए अब मैं बस कोफ्ते लेने के लिए जा रही हूँ। मसाला मैंने यहाँ पे भूनने के लिए रख दिया था। मैंने कहा थोड़ा सा ये जो क्यूब्स है ना ग्रेवी वाली, तो ये नरम हो जाएं, उसके बाद फिर मैं ना कोफ्ते इसमें डालती हूँ। और ये जो होता है ना अवन का नीचे वाला पार्ट, तो मुझे लगता है सब घरों में ही इस तरह से होता है। तो इसको ना मैं एज अ स्टोर अभी फ़िलहाल यूज़ करती हूँ। यहाँ पर मैं ना जो इनकी लिड्स होती हैं ना देगचियों की शीशे वाली, तो उसको रखती हूँ। फिर वो बर्तनों के अंदर पड़ी होना तो लिड्स टूटने का ख़तरा रहता है, ढक्कन जो होते हैं। तो इनको ना मैं अवन के ना नीचे जो बेकिंग वाली साइड होती है ना वहाँ पे घुसा देती हूँ। और इसके अलावा ना जो दालें वगैरह जो और भी कोई मिर्च मसाले ज़रूरत के होते हैं ना, तो आजकल ना मैंने ये चूल्हे को ही अपना स्टोर बनाया हुआ है, यहीं पे ही मैं घुसा देती हूँ चीज़ों को ला के। और चलिए यहाँ पे चनों को भी दो तीन बॉयल आ गए थे, मैं देख रही थी कि ये नरम हुए हैं कि नहीं, तो अच्छे से नरम हो गए थे। तो बस इनके ऊपर मैं हल्का सा ना ताज़ा पानी डाल दूँगी ताकि इनका कुकिंग प्रोसेस यहीं पे ही रुक जाए और ये थोड़े से ठंडे भी हो जाएँ। तो उतनी देर में हम बाकी की प्रेपरेशन करते हैं।
फिर जैसे ही ठंडे होते हैं चने तो फिर हम अपनी चना चाट बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे चना चाट के लिए ना मैं प्याज को कट कर रही थी, बल्कि चॉप करने लगी थी और टमाटर भी मैं निकाल के लेके आई थी। तो थोड़ी सी ज़्यादा चना चाट बनाने लगी हूँ ना, दो टमाटर मैंने रखे थे ला के। मैंने कहा अगर दो की ज़रूरत हुई तो दो डाल लूँगी, वरना फिर देख लेंगे कि कितने टमाटर डलते हैं। और चलिए यहाँ पे चने हल्के से ठंडे हो गए थे तो मैंने कहा चना चाट बना के तो इसको फ्रिज में रख के आती हूँ। तो बस वही चॉप किया हुआ प्याज मैं इसके ऊपर डाल रही थी और साथ ही अब मैं टमाटर भी चॉप कर लूँगी। तो ये चॉपर का फ़ायदा बड़ा है कि हर चीज़ ना जल्दी मिनटों में चॉप हो जाती है ना, वरना हाथ से काटते रहो तो टाइम काफ़ी ज़्यादा लग जाता है। और ये जो टमाटर का बीज वाला पार्ट है ना, वो मैंने नहीं था डाला, तो वो मैंने ना हंडिया में डाल दिया था। मैंने कहा वो कोफ्तों में ही इस्तेमाल हो जाएगा, तो इसमें चना चाट में तो अच्छे नहीं लगेंगे, इस तरह बीज बीज आएंगे अगर मुंह में तो। तो ये देखिए टमाटर भी मैंने चॉप कर लिए हैं और वो भी डाल दिए हैं। मैंने तकरीबन डेढ़ टमाटर डाला था, इसमें थोड़ा सा मैंने बचा लिया था। तो चलिए अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे जी हरी मिर्च। तो हरी मिर्च मैंने ना दो निकाली हुई थी, मुझे अच्छी लगती हैं हरी मिर्चें। वैसे मैं इस वक्त ये सोच रही थी कि अगर बच्चों के मुंह में आ गई ना हरी मिर्च तो फिर ना उन्होंने इसे छोड़ देना है, खाना नहीं है। तो फिर मैंने कहा अच्छी लगती है, हो सकता है ना ही है, हो सकता है मेरी प्लेट पे ही सारी आ जाए, मुझे तो बड़ी ज़्यादा पसंद है हरी मिर्चें। तो इसलिए मैंने एक डाली थी, एक फिर रख ली थी, मैंने कहा बस इतनी ही काफ़ी है। और साथ में दही डाल दी थी। तो ये मैं दही वाली चना चाट बना रही हूँ, खुश्क वाली नहीं बना रही। और साथ में इमली की चटनी डाल दी है, पुदीने के पत्ते थोड़े से डाले हैं। तो वैसे नीचे पुदीना लगा हुआ है, लेकिन आज मैं गई नहीं थी, मैंने कहा चलो इतने ही काफ़ी हैं, ये ऊपर से ही निकल आए थे तो मैंने कहा बस इतने ही बड़े हैं। और साथ अभी इस वक्त मेरे पास धनिया भी नहीं था, तो जो धनिया पुदीने की मैंने चटनी बना के रखी थी ना, वो इसमें डाल दी है, हरी चटनी जो थी। तो मैंने कहा चलो फ्लेवर आ जाएगा तो मज़ेदार लगेगी। इस तरह से चटनियाँ डाल दो ना चना चाट में तो फिर काफ़ी मज़े की लगती है, वरना फिर उस तरह से फीकी फीकी लगेगी। और अब इसके ऊपर मैंने चाट मसाला डाल दिया है। तो चलिए मिक्स करते हैं और हमारी ज़बरदस्त सी मज़ेदार सी चटपटी चना चाट तैयार हो जाएगी। और दही मुझे ना थोड़ी सी कम लग रही थी, तो दही का पैकेट बस मेरे पास यही था, दही इसके अलावा और कोई नहीं थी। तो मैंने उसको अच्छी तरह से निचोड़ निचोड़ के ना जितनी भी दही निकली है ना तो वो सारी डाल दी है, बस काफ़ी हो गई थी, इतनी ही बहुत होती है। तो चलिए अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद चना चाट तो तैयार हो गई है। इसको फ्रिज में मैं घुसा के आती हूँ, ठंडी होगी ना तो फिर ही खाने में अच्छी लगेगी, वरना ऐसे गरम गरम अगर हुई तो फिर तो अच्छी नहीं लगनी है। अगर मैं बाहर ही रख देती तो उसने ठंडा नहीं था होना। तो मैं यही कह रही थी इसको घुसा के आती हूँ फ्रिज में। और देखिए इतनी देर में मसाला भी बड़े अच्छे से तैयार हो गया था और भुनाई खुद ही हो गई थी इसकी, मुझे तो भूनना नहीं पड़ा। तो अब मैंने ना कोफ्ते ला के तो इसमें डाल दिए हैं। तो मैं ना सहरी के हिसाब से ही बनाने लगी थी, मैंने कहा इतना बना लेती हूँ कि सहरी में भी ना बच जाए सालन, तो फिर ना फिर एक्स्ट्रा कुछ बनाना नहीं पड़ेगा। तो इसलिए मैंने थोड़े से कोफ्ते ना ज़्यादा ही डाले थे। तो चलिए ये डाल के ना तो अब इसे मैं रख दूँगी, तो हल्की हल्की आंच पे ये पकता रहेगा। साथ में जो चीज़ें हैं ना तो वो फ्राई कर लूँगी। और अभी ना बच्चे निकले हैं आज तकरीबन साढ़े चार बजे ना, तो उसके बाद ही फिर मैं आई थी किचन में। तो अब काफ़ी टाइम हो गया था, बिल्कुल ना अफ्तारी का टाइम हो गया था। तो मैंने कहा साथ में कढ़ाई भी रख देती हूँ और चीज़ें जो भी मैंने एक दो फ्राई करनी है तो वो कर लेती हूँ। तो रोल मेरे पास थे और समोसे थे, तो बस वो मैंने फ्राई कर लिया है। इसके अलावा मैंने और कुछ नहीं था बनाया। साथ में दूध बना लिया था। और चलिए जी, ये थी जी मेरी आज की सिंपल सी इफ्तारी जो कि सिर्फ मैंने अपने लिए बनाई है। तो इस वक्त ना मुझे बड़ा अजीब सा भी लग रहा था, रोज़ हम लोग मिल के बैठ के इफ्तारी करते हैं तो मज़ा आता है, लेकिन आज ना बस अकेली थी ना मैं तो अजीब सा भी लग रहा था। फिर मेरी कज़न्स ना बार बार मुझे फ़ोन भी कर रही थी तो कि तुम आज घर में अकेली हो तो हमारी तरफ आ जाओ, यहाँ पर क्यों नहीं आती। लेकिन वो जो एक होती है ना अपने घर की आदत होती है इंसान को, साथ साथ ना मुझे फिर वीडियो भी बनानी होती है। तो मैंने कहा अब दूसरों के घर जाके मैं इफ्तारी की वीडियो बनाती रहूँ तो अच्छा नहीं लगेगा। तो इस दफ़ा ना मैं रेगुलर व्लॉग्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वैसे तो हर दफ़ा ही करती हूँ, रमज़ान व्लॉग्स मैं बनाती हूँ, तो इसलिए मैंने कहा कि फिर डे वाइज मैं बना रही हूँ तो मिस हो जाएगा आज का डे मेरा। तो मैं घर में रही और साथ में ना बच्चे गए हुए थे ना राइड करवा के, तो मुझे बड़ी ज़्यादा फ़िक्र भी लगी हुई थी। कभी मैंने ना पहली दफ़ा है ये ज़िंदगी में इस तरह से अकेले गए हैं, वरना मैं खुद ही उनको लेके जाती हूँ और अपने साथ ही वापस लेके आती हूँ। तो इस दफ़ा वो अकेले गए हैं ना, तो मैं बार बार मैप के ऊपर चेक कर रही थी कि बच्चे पहुँचे हैं कि नहीं, पहुँचे हैं कि नहीं। तो बस ना मेरे दिल को बड़ा ज़्यादा डर लगा हुआ था, तो इसलिए ना फिर मैं घर में ही रही हूँ। मैंने कहा वहाँ जाऊँगी ना तो मेरा ध्यान फिर इसी में ही लगा रहेगा, तो फिर अच्छा नहीं लगता किसी के घर जाके इस तरह से कि मैं मोबाइल में ही देखती रहूँ, मैप को चेक करती रहूँ। तो वीडियो बनाने के दौरान भी बार बार मैं वीडियो को बंद करती थी, फिर मैप को चेक कर लेती थी कि बच्चे कहाँ तक पहुँचे हैं। तो बस इसी तरह से है। और चलिए यहाँ पे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी इफ्तारी का टाइम हो गया है। बातों बातों में पता ही नहीं चला मैंने रोज़ा भी खोल लिया है। और अब मैं आ गई थी किचन में, मैंने कहा थोड़ी सी चाय भी बना के पी लेते हैं। मगरिब की नमाज़ मैंने पढ़ ली थी और नमाज़ पढ़ने के बाद ही भी मैं आई थी किचन में। मैंने कहा साथ में बर्तन भी धो लेती हूँ और साथ में चाय भी अपने लिए बना लेती हूँ। तो बस यही किचन के काम थे जो मैं इस वक्त कर रही थी। काफ़ी ज़्यादा ना थोड़ी बहुत चीज़ें भी फ्राई करो ना तो किचन में गंद काफ़ी पड़ जाता है, ऑयली ऑयली किचन लगता है। तो मैंने कहा स्टोव को भी साथ साथ साफ़ करती हूँ और साथ में शेल्फ्स को भी साफ़ कर लेती हूँ। और ये देखिए जी हमारा मज़ेदार सा कोफ्तों का सालन खुद बहुत पक गया है। तो इसे मैंने ना हल्की हल्की आँच पे रखा हुआ था और बाकी जो इसको फाइनल टच देना है ना तो वो मैं उस वक्त दूंगी जबकि हम इसे खाएंगे। तो आज मेरा वैसे इरादा तो ये था कि मैं ना इफ्तारी करूँगी इस सालन के साथ, कोफ्तों के साथ रोटी खा लूँगी।
लेकिन फिर मेरा दिल ही नहीं किया। मैंने कहा कोफ्ते बनाए हैं तो बच्चे आएंगे ना उनके साथ मिलके मैं खाऊंगी। तो अभी मैं फ़िलहाल यही थोड़ी बहुत चीज़ें खा के तो टाइम गुजारती हूँ और उसके बाद फिर बच्चे आ जाएंगे ना तो मिल के बैठ के फिर हम लोग खाना खाएंगे। तो चलिए यहाँ पे मेरी चाय बन गई थी और चाय मैंने डाली है कप में। तो अब बाहर बैठ के ना मैं आराम से चाय पीती हूँ। और कभी कभी ना वैसे मैंने देखा है ख़ुद को भी टाइम देना ना अच्छा लगता है। तो आज वैसे मैं थी घर में अकेली, अफ्तारी की है ना तो थोड़ा अजीब लगा है, लेकिन उसके बाद ना फिर अपने लिए चाय बनाई है तो स्पेशल जो काम बंदा अपने लिए करता है ना तो उसकी भी खुशी अलग ही होती है। तो चलिए जी यहीं तक था मेरा आज का व्लॉग। लेती हूँ आपसे इजाज़त, मिलूंगी नए व्लॉग के साथ। खुश रहिए जी, आबाद रहिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।